स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi Note 7 Pro या फिर।
किसी भी Redmi mobile में अपने कैमरा को आप कैसे सेटिंग को रीसेट कर सकते हो। यानी कि दोस्तों यहाँ पे हम जो है अपने कैमरा का सेटिंग्स जो होता है उसे हम छेड़खानी कर देते हैं और हमें समझ में नहीं आता है कि क्या गड़बड़ हो गया है। तो ये केस में आप अपना कैमरा सेटिंग को रीसेट कर दीजिएगा। क्या होता है कि उसके बाद में आपका कैमरा का प्रॉब्लम सारा सॉल्व हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना होगा, दो तरीका मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले तो आप अपना कैमरा को खोल लीजिए, उसके बाद में सबसे ऊपर राइट साइड में आपको साइड बार पे क्लिक करना है, उसके बाद में सेटिंग्स पे जाना है और एकदम नीचे आपको यहाँ पे रिसोर्ट रिस्टोर डिफ़ॉल्ट सेटिंग आपको दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक करना है, ओके कर देना है। आपका कैमरा जो कंपनी से सेटिंग आता है उसी में आपका यहाँ पे सेटअप हो जाएगा। तो यदि आपको ये ऑप्शन यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तब आपको क्या करना है, कहाँ पे जाके करना है, सेटिंग्स पे जाना है आपको, और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है इंस्टॉल्ड ऐप्स या फिर एप्लीकेशन मैनेजर पे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको कैमरा ढूंढना है, सबसे ऊपर कैमरा है यहाँ पे। उसके बाद में यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले तो स्टोरेज पे जाना है, ठीक है। स्टोरेज पे जाने के बाद में क्लियर डाटा का ऑप्शन आपको शो करेगा, ठीक है। बेसिकली मेरा मोबाइल में यहीं पे मुझे शो कर रहा है। सबसे पहले आपको फोर्स स्टॉप कर देना है, उसके बाद में क्लियर डाटा पे क्लिक करना है, क्लियर ऑल डाटा कर देना है। ये करने के बाद में दोस्तों आपको परमिशन पे जाना है, ऐप परमिशन पे, और ये सारा परमिशन आपको अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों जाके आपका जो कैमरा है वो रीसेट हो जाएगा यहीं से, ठीक है। सेटिंग्स पे आपका कैमरा पे नहीं जाके आप यहीं से कर सकते हैं ऐप मैनेजमेंट से। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.